इस वक्त देश की जनता के मन में केबल एक ही सवाल होगा कि क्या तीन मई को लोगडाउन खत्म होगा या नहीं तो हम आपको बता दें कि 27 अपरेल को PM मोदी ने सभी राजियों के मुख्य मंत्रियों के साथ बैठक की है जिसमें उन्होंने लोगों को करोना से बचाने और लोगडाउन खोलने को लेकर चर्चा की इस बैठक में कई राजिय ऐसे है जो देश में लोगडाउन को बढ़ाने की बात कर रहे हैं तो कई राजिय ऐसे भी है जो ग्रीन जोन में है इसमें छूट देने की मांग कर रहे हैं वहीं अगर रैड जोन की बात करें तो इन इलाकों में लोगडाउन बढ़ाने पर आम स लागू करके हजारों लोगों की जान बचाई है। इस लॉकडॉन से लोगों को काफी फाइडा हुआ है। प्लंडnant बचाने में सफलता हासिल की है। उन्होंने कहा कि दूसरे देशों के मुकापले भारत में करोना का असर ज्यादा नहीं है। जिस तरीके से बाकी देशों में कोरोना ने लोगों को अपनी चपेट में ले लिया है उस तरीके से भारत के हालाद काफी बेहतर है फेस कबर और मास्क बनेगा जीवन का हिस्सा पियम मोधी ने आगे कहा कि अब तक देश की जनता ने दो लोगडाउन देखे हैं दौनों का असर भी हुआ है अब कोरोना से लड़ने के लिए हमें आगे के वारे में सोचना होगा हमें अब सभी से दो गज की दूरी बना कर रखनी होगी पियम मोधी ने कहा कि इस वाइरस का असर आने वाले दिनों में भी देखा जा सकता है उन्होंने फेस कबर और मास को लेकर कहा कि आने वाले दिनों में ये हमारे जीवन का एहम हिस्सा बन जाएंगे उन्होंने लोगों से अपील की है कि आने वाले दिनों में वो ऐसी परिस्थिती में जिम्मेदारी निभाएं औरेंज और ग्रीन जोन वाले इलाके होंगे लोगडाउन मुख PM मोधी ने कहा कि हमें आने वाले दिनों में देश की अर्थ्यवस्ता को भी ध्यान में रख कर चलना होगा उन्होंने कहा कि अभी हमारी अर्च ववस्ता की सेहट ठीक है लेकिन परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। उन्होंने ये भी बताया कि औरेंज और ग्रीन जोन में आने वाले इलाकों में लॉकडाउन को खोला जा सकता है। उन्होंने कहा कि साथ ही साथ हमें करोना वाइरस से भी लड़ना होगा विदेश में फसेव भारतियों को लाने की बाद विदेश में फसेव भारतियों को लेकर पीम मोधी ने कहा कि उनकी सुभिधा के अनुसार उनहीं लाया जाएगा और इस बात का भी ध्यान रखा जाएगा कि उनकी वज़ा से उनके घर परिवार को कोई दिक्कत नहीं होगी PM मोधी ने बैठक में राजियों के मुख्यमंत्रियों से ये अपील की है कि होट स्पोट और राजियों को कोशिश करनी चाहिए कि होट स्पोट और रेड जोन वाले इलाके को औरेंज जोन और उसके बाद ग्रीन जोन में बदला जाए विर रिपोर्ट एबी स्टार नियूज